हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ यार, happy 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 very happy. ले, लेकिन सुनिए पहले आप खाना देखिए। यहाँ पर दाल चावल आलू शिमला मिर्च की सब्जी है, बाद में मैंने एक रोटी भी ली थी। और ये खाना मैंने कल दोपहर को खाया था, खाया नहीं जा रहा था, पेट में इतनी भी जगह नहीं थी क्योंकि इतना हैवी खाना इतनी गर्मी में, और देखो कितनी मोटी दिख रही हूँ मैं, तो इतना गर्मी में कहाँ खाया जाता है। फिर भी मैंने कल धक्के से खा लिया, मैंने कहा यार फेंकना पड़ेगा, इतना खाना वेस्ट जाएगा, ज़्यादा बन गया कल मुझसे। और ये शाम का टाइम था, विहान को ट्यूशन से आते ही ट्यूशन पे भेजा था, ट्यूशन से भेजते ही सीधा यहाँ ले आई थी। ये देखो दो सेब कट करे थे, इसने एक सेब खाया, बाकी सेब बचा हुआ फिर मैंने फिनिश करा। उसे बढ़िया एक ही सेब काट लेती, एक कल खिला दिया था, एक सेब आज खिला देती। मुझे था कि क्या पता दो सेब खा लेगा विहान, पर नहीं खाया विहान ने। तो ये देखो जी, फिर घर आते ही मैंने रात को, रात के आठ बजे एक पूरा बड़ा गिलास मौसमी के जूस का पिया। और मुझे आदत है यार मौसमी का जूस, मैंगो शेक, ये सब। अब अभी पता है मैं अभी दोपहर के करीबन डेढ़ बजे वीडियो की एडिटिंग कर रही हूँ इस टाइम यहाँ पे इस वीडियो की। और अभी तक सुबह से मैं उठ गई थी आज सुबह साढ़े सवा सात बजे, सवा सात से डेढ़ बज चुका है। सुबह से मैंने रोटी नहीं खाई है, मैंने तीन गिलास मैंगो शेक पी लिया, बस मेरा पेट भर गया। मुझे गर्मियों में ना रोटी अच्छी नहीं लगती है, मेरे को यही अच्छा लगता है, या तो लस्सी पी लो दही की निकाल के, या फिर मैंगो शेक पी लो, या जूस पी लो, कुछ ना कुछ जैसे इस तरीके का। आ, मुझे ज़्यादा रोटी रोटी ना गर्मी में खाई नहीं जाती है, या फिर चावल मैं खा लेती हूँ। और ये देखो, ये आज सुबह का दिन था, फ्रेंच फ्राइज़ बनाए थे मैंने विहान के लिए और इसने टिफ़िन ख़त्म किया। जो आप लोग कमेंट करते हो आप क्यों फ्रेंच फ्राइज़ देते हो बच्चे को, देखो बच्चा जो खाएगा वही तो दूंगी ना मैं। अगर रोटी देती हूँ ऐसी की ऐसी वापस ले आता है टिफ़िन। और जब मैं ये फ्रेंच फ्राइज़ देती हूँ विहान को घर पे बना के, सरसों के तेल में तलती हूँ नमक डाल के, ये पूरा टिफ़िन ख़त्म कर देता है, पसंद करके खाता है। तो बच्चे को टिफ़िन में वही तो दो ना, मैडम भी यही कहते हैं विहान की स्कूल में कि बच्चे को वो खाना दो जो बच्चा खाए खुश होके, बच्चे को फल फ्रूट दे दिया करो, वो विहान खुश होके खाता है। तो इसीलिए मैं फल फ्रूट लाती हूँ। और ये आज पापा जी छोड़ के आए थे विहान को स्कूल, सुबह आते हुए दोपहर को मैं ले आई थी, तो नहला दिया था, सुबह सुबह नहला के भेजा था मैंने विहान को स्कूल। और ये देखो आज स्कूटी पे चला गया था। उसके बाद ये मैं कह रही थी कि मैं ना उसके बाद थोड़ी देर तो बैठी, बाकी घर के काम किए, फिर आज मैं मंडी चली गई क्योंकि मेरा इतना जी कर रहा था आज मैंगो शेक पीने का और घर में एक काम नहीं था। मेरी आदत है, हाँ आप लोगों के बा, बात सही है जो आप लोग कमेंट करते हो कि निधि आपके पैसे कहाँ जाते हैं, मेरा खाने पीने के ऊपर खर्च हो जाते हैं पैसे। मेरा ना वो चीज़ नहीं है, मेरा मन करता है ना मैं दिन में दो तीन गिलास भी जूस अच्छे से पी लेती हूँ। लेकिन हाँ, किसी ने मुझे कॉमेंट किया था कि अब पैसा आने लग गया तो अब तू जूस पीती है। तो देखो मैं एक बात बताऊँ, मैं मेरे घर में ना मेरे मम्मी पापा, जब मैं शादी से पहले भी रहती थी, मायके में रहती थी, मेरी मद मेरे घर में फल फ्रूट आता ही सिर्फ मेरे लिए था। मेरे पापा जी हर रोज़ लेके आते थे क्योंकि उनको पता था कि उनकी बेटी खाना नहीं खाती है, वो फल फ्रूट पसंद करके खाती है, तो मेरे लिए तब भी आता था। और इधर मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगी, जो आपको सेब दिख रहे हैं ना, यहाँ पे तेरह सौ रुपये के दस किलो सेब मिल रहे थे।
तेरह सौ रुपये, चौदह सौ रुपये और मैं ना ढाई सौ ढाई सौ रुपये, दो सौ रुपये, दो सौ चालीस रुपये के किलो सेब ख़रीदती हूँ। इतना फ़र्क है जब आप रेहड़ी से ख़रीदते हो और एक आप पूरे फ्रूट की दुकान जो प्रॉपर थोक की दुकान होती है होलसेल की, वहाँ से ख़रीदते हो। तो यहाँ पे मैं आई तो मेन तो आम ख़रीदने थी तो मैं आम भी पूछ रही थी, बट मुझे अंगूर पसंद आ गए आज। <laughs> अंगूर देखते ही मन कर गया लेने का। मुझे ना ये दो तरीके के अंगूर होते हैं, इसमें जो मोटे दाने वाला अंगूर होता है ना वो मुझे अच्छा लगता है। तो पैसों की बात मैं बता देती हूँ, <coughs> आज चौदह सौ रुपये लग गए मेरे। यहाँ से मैंने अंगूर ख़रीदे हैं, पूरा एक ये जो होता नहीं है डब्बा भर के अंगूर ख़रीद लिया और एक डब्बा भर के मैंने आम ख़रीदा है। और आम मैं हमेशा अच्छी क्वालिटी का ख़रीदती हूँ यहाँ से, क्योंकि यहाँ पे देखो जो आपको वहाँ मिलेगा ना बाहर, उससे आपको कुछ रुपए सस्ता ही मिलेगा यहाँ पर, क्योंकि आप इकट्ठा ख़रीद रहे हो। बट देते अच्छा है आम। आम यहाँ पे चालीस रुपये वाला भी था, एक साठ का था, एक बासठ का था। मैंने तो अच्छे वाला लिया है, I think पैंसठ रुपये का था जो मेरा वाला, जो मैंने अच्छे वाला ख़रीदा है, सिक्सटी फाइव रुपीज़ किलो वाला रेट से देखो मैंने आम ख़रीदा। आम भी बहुत अच्छा लगा। मैंने बताया, मैंने कहा भैया मुझे मैंगो शेक पीना होता है, मेरे को ऐसा मत देना कच्चा कच्चा आम, क्योंकि जो कच्चा आम होता है उसमें ना तो मिठास होती है जो वो हरा हरा सा होता है, और उसका मैंगो शेक भी अच्छा नहीं बनता, क्योंकि मैं मेरे मैंगो शेक में कभी भी चीनी ऐड नहीं करती हूँ। मैं सिंपल ना सिर्फ आम और दूध, मैं एक आम फालतू डाल लूँगी मिठास अगर मुझे कम लगेगी, बट मैं चीनी नहीं ऐड करती हूँ। और मैं ज़्यादा इसीलिए भी <laughs> पीती हूँ मैंगो शेक वगैरह, क्योंकि मैं मीठा फिर ऐसे ही रहता है। तो यहाँ मैंने पंद्रह सौ रुपये दिए थे, देखो सौ रुपये भैया ने मुझे वापस कर दिए थे। यहाँ पे मौसमी अभी मिल रही थी, मौसमी तो अभी मेरे घर में रखी हुई है। तो अभी मेरे घर में देखो इस टाइम सेब रखे हैं, दो सेब रखे हुए हैं, दो तरबूज रखे हैं। तरबूज अभी लेके नहीं गई थी मैं, सौ रुपये के तरबूज अभी तो खाने भी शुरू नहीं किए, बाहर ही रखे हुए हैं वो तरबूज, आज एक काटूंगी। तो दो तरबूज रखे हुए हैं। अभी ये देखो आम भी ख़रीद लिए मैंने, आम भी ख़रीद लिए और इसके बाद मैंने अंगूर भी ख़रीद लिए, घर में मौसमी रखी हुई है। तो फल फ्रूट तो देखो मैं ख़त्म होने ही नहीं देती हूँ, चाहे वो मैं हूँ चाहे मैं अपने बच्चे के लिए। मुझे ये रहता है कि मैं कभी भी ये नहीं सोचती कि मुझे पैसा ना खाने पीने में कटौती करके जोड़ना है, नहीं, खान अच्छे से खाओ यार, हेल्थ से ज़रूरी और क्या है। आप लोग जो मुझे कमेंट करते हो इतना खाती है इतना खाती है, मुझे बता दो कल को बीमार हो जाओगे ना इससे डबल निकल जाता है। एक बार मेरा बच्चा बीमार हुआ था, पच्चीस हज़ार रुपये हॉस्पिटल के भर के आई थी। उससे बढ़िया आप घर पे अपना खाओ पियो अच्छे से, अपना शरीर अच्छा रखो। मैं इतनी बीमार हुई पीछे से, एक वायरल फीवर था मुझे एक हफ्ता, आपको पता भी चला कि मैं बीमार भी हूँ, क्यों? क्योंकि मैं पूरा दिन काम करती रही, सुबह दोपहर रात, मेरी वीडियोस भी आती रही लगातार, अच्छे से काम भी बहुत बढ़िया किया मैंने। आप खुद देखिए ना, क्यों? क्योंकि मैं जूस पीती रही, अपना कुछ ना कुछ खाती पीती रहती हूँ, ठीक रहता है। तो यहाँ पे घर आते ही मैंने ठंडा ठंडा दूध निकाला फ्रिज का और फटाफट लो जी भाई मैंगो शेक तो बनाऊँगी मैं, तीन आम ऐड करूँगी। बाकी मैंने आम वगैरह सब फ्रिज में लगा दिया था, वो मैं अभी आपको दिखाऊँगी। और आज पता है मैं इतनी ज़्यादा खुश क्यों आज जुबिन जी का सामने से आज मैसेज आ गया। अब आप ही सुन लीजिए कितना कुछ कंट्रोवर्सीज हो रही थी, है ना, चैटिंग्स वगैरह का जो भी चल रहा था। तो उन सब में ना मुझे आज जुबिन जी ने इतनी अच्छी बातें बोली, मैं आज आपको स्क्रीनशॉट्स दिखाऊँगी। और मैं क्यों दिखा रही हूँ, क्योंकि देखिए वो सेलिब्रिटी हैं, इसीलिए दिखा रही हूँ मैं आप लोगों को कि देखो जो लोग मुझे ये कमेंट किया करते थे ना कि वो कहाँ, तू कहाँ, वो तुझसे बात क्यों करेंगे, वो तुझसे मतलब कि वो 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 तो तेरे वो वो, वो तू है कौन, तू तुम तो कीड़े मकोड़े हो, क्या क्या कमेंट आते थे। तो नहीं जी, हम लोग कीड़े मकोड़े नहीं है, मैं भी कुछ हूँ, मेरे भी एक लाख इकसठ हज़ार सब्सक्राइबर्स हैं। सर के अगर साठ लाख, सर के बासठ लाख सब्सक्राइबर्स हैं तो मेरे भी एक लाख इकसठ हज़ार सब्सक्राइबर है। और सर ने मेरा काम देखा है, मेरा काम देख के मुझे मैसेज किया है। और मतलब कैसे मैसेज पे बात हुई, व्हाट्सएप पे कैसे हुई, वो मैं आपको कभी और बताऊँगी, क्योंकि मैंने ही अपना नंबर दिया था पहले, देखिए, है ना। तो कैसे हुई वो बातें जो छोड़िए आप लोग, क्या बात हुई वो मैं आपके साथ दिखा दूँगी, शेयर कर दूँगी। बहुत ही अच्छे रिस्पेक्टफुल इंसान है जुबिन जी, सारी दुनिया उनकी इज्जत करती है और मैं तो बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट करती हूँ सर की। और सर ने अब तो सच में इतना मुझे पॉजिटिव फील करवाया, मुझे इतना अच्छा लगा। मैंने कहा नहीं, अब तो कभी भी चाहे मेरे को चाहे कोई कुछ भी बोले, मैं कभी अपना मूड ख़राब नहीं करूँगी। जब भी मूड ख़राब होगा ना, मैं जो ये जुबिन जी ने जो सर ने मेरे को मैसेज किए हैं, मैं ये मैसेज पढ़ लिया करूँगी। और देखना आने वाले टाइम में मैं आपको मैं दिखाऊँगी, मैं दिखाऊँगी आपको। मैं जल्दी ही मैं सोच रही हूँ, बस अपने ऊपर थोड़ा सा मैंने टाइम मांगा हुआ है जो भी है आपके, चलो आपके साथ सारी बातें एक ही वीडियो में थोड़ी शेयर कर दूँगी मैं। बाकी हाँ, बहुत अच्छे इंसान हैं। और यहाँ पे देखिए मैं अपना मैंगो जो मैंगो जूस कह रही हूँ, सॉरी मैंगो शेक पी रही हूँ। और एक गिलास पिया, उसके बाद ये दूसरा मैंने आधा पिया था क्योंकि वो छोटा था गिलास, तो डेढ़ गिलास तो मैंने जूस पिया, उसके बाद बाद में फिर मैंने आधा गिलास पिया, उसके बाद मैंने फिर एक गिलास पिया। तो कुल मिला के अभी दोपहर के डेढ़ दो बज चुके हैं, दोपहर के दो बज चुके हैं और मैं तीन गिलास मैंगो शेक पी चुकी हूँ। और यहाँ मैं आपको दिखा रही थी, ये देखो जी हरी मिर्च रखी है यहाँ पे, एक पैकेट अंगूर का यहाँ यहाँ पे किसी तरह लगाया। मेरे पास बड़ा फ्रिज होना चाहिए था, छोटा है ये वाला फ्रिज, तभी ये दिक्कत आती है। यहाँ टमाटर बीच में लगा दिए, दो गिलास ये देखो बना के रख रखा था मैंगो शेक। यहाँ पे देखो मौसमी रियल का जूस रखा हुआ है। इधर देखिए आप, इधर मैंने फंसा दिए आम, आधे आम तो इधर लगा दिए ट्रे में। उसके बाद इसके पीछे सारे अंगूर ही अंगूर है, इसके पीछे भी यहाँ भी सारा अंगूर का भरा हुआ सेक्शन है ये। इसके बाद यहाँ पे आम भी रखे हैं बीच में, मौसमी भी रखे हैं थोड़ी बहुत इनमें मिक्स करके रखी है। ये देखो ये सारी मौसमी है, एक अंगूर का पैकेट भी मैंने रख दिया है। उसके बाद यहाँ मैंने सारे अंगूर के पैकेट लगाए हुए हैं, बहुत सारे पैकेट हैं और यहाँ आम है और ये वाला जो नीचे वाला सेक्शन है, इसमें भी कुछ मौसमियाँ रखी हैं, बाकी सारे आम लगा दिए। थोड़े बहुत आम बाहर रखे हुए हैं, जिसमें से मैंने तीन चार तो यूज़ कर लिए, तीन चार बाहर रखे हैं, वो यूज़ हो जाएँगे रात को, दोपहर को। तो इस तरीके से देखो, लेकिन ये फ्रिज मुझे बहुत छोटा लगता है, मुझे लगता है कि मेरे को बड़ा फ्रिज ख़रीदना चाहिए था। अब तो खैर नहीं बदल सकते, लेकिन जब लिया था ना उस टाइम इससे थोड़ा बड़ा साइज़ का फ्रिज लेती मैं।
नहीं लाए थे आप तो।
सरप्राइज़ है, फ्रिज खोलो, इधर आओ,
अंगूर है।
खोल के देखो।
नहीं
कहाँ है अंगूर बताओ,
ये भी अंगूर।
पसंद है आपको?
हाँ मुझे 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 अच्छे लगते थे अंगूर। हम्म, बहुत सारे अंगूर लाए हो आप।
खाओगे? और क्या लाई हूँ देख के?
साथ और क्या लाए और देखता हूँ आम भी है इसमें तो और मौसमी भी है।
हाँ आम भी, हाँ
संतरे कहाँ है? संतरे कहाँ है?
संतरे ख़त्म हो गए बेटा, मौसमी मौसमी रखी है। और क्या रखा है बताओ इसमें, फ्रिज में क्या क्या रखा है?
और और क्या रखा है?
ये ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, ये ये क्या है बता, कौन सा जूस है?
जूस। ये लीची वाला।
हाँ ना लीची वाला नहीं है,
कौन सा वाला है?
Mixed fruit juice.
Mix fruit juice.
हाँ
देखता तो हूँ मिक्स मिक्स फ्रूट का लिखा है।
ये भी पसंद है आपको?
क्या क्या लिखा है मिक्स फ्रूट?
लिखा हुआ है बेटा। अच्छा लगा सरप्राइज?
हाँ हाँ अच्छा लगा। अब लॉलीपॉप भी लाए हो।
खाते हो? नहीं लालीपॉप नहीं लाई।
लॉलीपॉप तो घर में रखे थे,
अब आप क्या खाओगे?
फ्रिज में रखी है मेरे बड़ी लॉलीपॉप।
हाँ अब आप क्या खाओगे?
अब मैं खाऊँगा। अब देखता हूँ। फ्रेंच फ्राइज खाया, फ्रेंच फ्राइज खाना, फ्रेंच फ्राइज बना दो, आलू के खाऊँगा।
फ्रेंच फ्राइज तो टिफिन में दिया था ना।
ये, ये क्या है?
मौसमी अंगूर लाती हूँ मैं, अंगूर खाता
नहीं है।
खा लो, तो मैं तोड़ती हूँ।
वाह।
खा ले मेरा बच्चा, चबाओ।
और मैं खाऊँगा। मैं।
ये देखो जी, कल से मैं अपने बालों में क्या लगाए घूम रही हूँ, आपने ध्यान से देखना इस वीडियो में। एक्चुअली मेरे पास रबड़ बैंड सारे ख़त्म हो चुके हैं, एक ही था, एक ही था, और ये देखो मिल गया मुझे। कल मैंने ये वाला रबड़ बैंड है ना, ये भी टूट गया है, देखो ना, ख़राब हो चुका है पूरा का पूरा, ये पतला सा निकल गया है बिल्कुल ही, निकाल निकाल के इसी को पहन लेती हूँ। तो यही एक रखा हुआ है रबड़ बैंड के नाम पे मेरे पास। और ये रबड़ बैंड मैंने ए, कई महीने हो गए इसी को धो लेती हूँ, इसी को यूज़ कर लेती हूँ रबड़ बैंड को, वो बिल्कुल ही ख़राब हो गया है, देखो ना इलास्टिक पूरा गया इसका, ये ख़त्म है एकदम, ये देखो।
ख़त्म हो चुका है। तो कल ये मुझे मिल नहीं रहा था, मैं ढूंढती जाई पूरे घर में तो हुआ क्या मेरे हाथ पे बाँध रखा था मैंने। फिर जब मिला नहीं तो रात को मैंने क्या किया, ये विहान का नाड़ा था, किसी पेंट का निकाला, निकाल के इसको मैंने डबल किया क्योंकि लंबे बालों में गर्मी लग रही थी। तो ये देखो मैंने इस तरीके से इसको बाँध के डबल करके आज सुबह से यही बाल में लगाए घूम रही थी। अच्छा अब फटाफट मैं यहाँ चैटिंग्स लगा रही हूँ, जल्दी से पढ़ लीजिए, आज आपको बहुत अच्छा लगने वाला है। I am so proud of me. Sir ने जो बात बोली है खुद पढ़िए अब आप लोग, क्या क्या बोल रहे हैं सर। सर को मैंने, सर को डेडिकेट करके मैंने टैग करके मैंने शॉर्ट्स वीडियोस बनाई थी। सर देखो जब हम टैग करते हैं ना वो वीडियोस पहुंचती ही पहुंचती है, यूट्यूब अपने आप पहुंचा देता है। तो सर ने वो ओपन करी, सर को अच्छा लगा, सर ने मेरी स्टोरी देखी लाइफ की कि हाँ इसके हस्बैंड की डेथ के बाद इसने देखो इतना स्ट्रगल किया, तो सर को बहुत अच्छा लगा। सर ने मतलब खुद से मुझे प्रेज़ किया है और कहा है कि नहीं बहुत अच्छा काम कर रहे हो, ऐसे ही काम करते रहो। भाई इतने बड़े सुपरस्टार ने जब इतना बोल दिया तो और क्या चाहिए। तो मुझे कोई भी टेंशन नहीं है, कोई मुझे कुछ भी बोले, और बस बहुत अच्छा लगा, मैं बहुत हैप्पी हूँ आज। तो मैं वैसे ही बहुत खुश हूँ। पूरा दिन सुबह चलते हैं जुबिन जी के गाने मेरे फ़ोन में, सुबह शुरू हो जाते हैं फिर रात तक चलते रहते हैं, क्योंकि मैं पूरा दिन बस इनके ही फ़ोन के सॉन्ग्स सुनती रहती हूँ, तो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। और मैंने ये बोली बात, मैंने कहा सर आप मेरी इंस्पिरेशन हो, आपको देख के मेरे को भी लगता है कि मुझे भी कुछ बनना है, कामयाब होना है। तो सर ने देखो क्या बोला, यू आर माई इंस्पिरेशन. देखो सर ने इतनी बड़ी बात बोल दी तो और क्या चाहिए, अब तो कुछ बनना पड़ेगा ना और कामयाब बनना पड़ेगा, है ना जी। तो चलिए जी एंड करते हैं वीडियो को। अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और दोस्तों में फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा और अपना खूब सारा ध्यान रखिएगा। <laughs> Bye bye, take care.